namaskar dosto, आप सभी का फिर से स्वागत करते हैं हमारे YouTube channel पर। तो आज के video में हम बात करेंगे कि गाड़ी के tyre me nitrogen हवा क्यों भरवाई जाती है और इसके क्या-क्या आपको फ़ायदे मिलते हैं। तो बिना किसी देरी के शुरू करेंगे आज की इस video को। तो car या बाइक के tyres में हवा भरवाने का काम तो सभी करते हैं, लेकिन अक्सर अपने पंप पर लोगों को tyre me nitrogen air भरवाने के बारे में सुना होगा। ख़ास तौर पर जब एक्सप्रेस वे या हाईवे पर चलना हो तो लोग टायरों में नॉर्मल हवा की जगह nitrogen गैस भरने की सलाह देते हैं। चलिए आपको बताते हैं कि आखिर क्यों tyres में नॉर्मल हवा की जगह nitrogen एयर भरवाने के लिए कहा जाता है। तो सबसे पहले बात करेंगे कि nitrogen गैस भरवाने से आपको क्या क्या फ़ायदे हैं। तो nitrogen गैस के फ़ायदे, nitrogen गैस रबर की वजह से टायर में कम बढ़ जा पड़ पाती है, जिसकी वजह से टायर में प्रेशर ठीक रहता है। इसलिए फार्मूला वन रेसिंग कारों में tyres में nitrogen गैस ही भरी जाती है। जब टायर में nitrogen भरी जाती है तो इससे टायर के अंदर के ऑक्सीजन डाई डाइल्यूट हो जाते हैं, ऑक्सीजन में मौजूद पानी ख़त्म हो जाता है और रिम भी सुरक्षित रहते हैं। साधारण हवा में एक समस्या ये होती है कि आर्द्रता की वजह से ये फैलती है, टायर को नुकसान होता है। वहीं इसमें मौजूद वेपर टायर में ज़्यादा प्रेशर डालते हैं, टायर की रिम पर भी बुरा असर होता है। आपको बता दें कि साइंस के हिसाब से nitrogen गैस टायर को गर्मियों के मौसम में ठंडा रखती है। साइंस के अनुरूप बात करें तो हमारे आसपास मौजूद हवा में nitrogen गैस 78% है, वहीं 21% ऑक्सीजन है और बाकी 1% में कार्बन डाइऑक्साइड गैस है। सभी गैस गर्मी में फैल जाती है और ठंड में सिकुड़ जाती है। कुछ ऐसा ही टायर की हवा में भी होता है, जिससे गर्मियों के मौसम में टायर पर ज़्यादा प्रेशर पड़ता है। इसलिए गर्मियों के मौसम में टायर की हवा को समय-समय पर चेक करते रहना चाहिए। तो दोस्तों, हमारी आज की video के लिए इतना ही रखते हैं। हमें उम्मीद है आपको video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आई हो तो video को like share subscribe किए अगर मत जाइएगा। मिलते हैं दोस्तों अगले video में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।